हम आज तुम्हें भगवान राम की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं हम आज तुम्हें भगवान राम की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुम्हें राम का ना बन जाते हैं भिगड़े का जो सुम्हें राम का ना बन जाते हैं भिगड़े का हुआ विवाह सपन सभी मिल मंगल गाएं हैं भरत के मामा यूधा जित फिर वहां पे आएं हैं बोले दश्रत से मैं आपसे आज्या चाहता हूं कुछ दिन मैं न निहाल भरत को ले ही जाता हूं बोले दश्रत पहले हमें आयोध्या जाना हैं समाचारिन के विवाह कभी तो सुनाना हैं फिर तो आयोध्या प्रस्थान की करने लग तैयारी तभी गर्जना आसमान में हुई बड़ी भारी कैसा भयंकर सोरह चिंता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े काम बोले दश्रत विश्वा मित्र से कैसा है ये शोर। पक्षी भयंकर ध्वन करके उड़ रहे हैं चारों आई भयंकर आधी जिससे लगे पेड़ गिर ने फिर तो दिलासा दिलवाई गुरु विश्वा मित्र ने बोले मत घबराओ राजन मेरे होते हुए हिम्मत है किस दुर्जन की जो आके तुम्हे छुए फिर तो विश्वा मित्र न किया उसी वो रहे ध्यान देखा क्रोध में भर के क्यूं आए है परशूरां आने का परियोजन सब ही पूछन चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का देखा क्रोध से परशूराम की आखे हो गई लान सिरीराम से परशूराम ने फिर ये किया सवाल शू का धनुस पिनाक राम क्यूं तुमने तोड़ा हैं कर दिया भंग स्यू की गरिमा को भी ना छोड़ा हैं अपने आपको समझ रहे हो बहुत बड़ा योधा मेरे पास भी एक धनुस है खुद विश्णों जी का सुच में ही जो योता हो तो इसकी डोर चड़ाओ महारती तुमको जब मानू इसको आप चलाओ परशूराम की सुन बातें भगवन मुसकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में सिराम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का लेके धन उस फिर सिरी राम ने उसकी डोर चड़ाई परशूराम भी समझ गए खुद विश्नों है न घुराई बोले राम ये वारधन उसका खाली न जाए बोले परशूराम कहां पे इसको अभी चलाए बोले परशूराम आप इतनी किर्पा कर दो पुन्य लोक जीते तप बल से नष्ट उन्हे कर दो मैंने ये भूमी कभी कर दी है कश्यप कोदान मिट जाएगा इसके साथ ही मेरा भी अभिमाँ परशूराम महेंद्र परबत पर चले जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं ले के जन्य अयोत्या में श्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरि लाम का नाम बन जाते विग्ड़े काम जो सुमरिराम का नाम बन जाते बिगड़े काम फिर तो आयो ध्यान गरीकों किया सबने ही प्रश्ठान नगर के वासी खुसी मनाए हो रह मंगलगान अपनी पत्नियों सहित नगर में आए चारों भाई तीनों ही माताई देखके भूली नहीं समाई रीति रिवाज से बहुँओं का है ग्रिह परवे सिकराया पुत्र वधुओं का व्योहारे है सब के मन को भाया युद्धा जित फिर दश्रत जी से रहे है विन्ती के भरत और सत्रोगन को अब भेजो हमारे गए फिर ननिहाल को दोनों भाई चले ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोध्या में स्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां राम लखन लग गए मात बिता की सेवा करने हो गए चर्चे उनके सोरे के फिर तो घर घर में राज काज के काम में राम तो हाथ बताते थे निर्बल की मदद करें दुष्टों को भगाते थे राजा दश्रत से भी बढ़कर राम तो थे दयावान देख के राजा दश्रत ने ये मन में लिया है था मुझसे भी अच्छा राज ये राम चलाएंगे राम राज में दीन हीन कोई ना रह पाएंगे मंत्री गड़ों को फिर राजन ये बात बताते हैं मावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े काम बोले दस रत मंत्रियों से अब व्रिध मैं हो आया साथ समय के होने लगी है जर जर ये काया शोप के राज राम को कुछ करना चाहिए विसरा राम के राज तिलक का कर दो अब तो तुम एलाओ सभी पडोसी राजों में ये नी मंत्रण दे आओ आदर सहित सभी को राज तिलक में बुलवाओ दशरत की सुन बाते वो मन में हर शाय है नी मंत्रण सब राजों में फिर वो तो भिजवाई है खुसी खुसी सब फिर तो आयोध्या नगरी आते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगड़े काम जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगड़े काम सब का स्वागत फिर तो हैं बड़ी धूम धाम से हुआ लाजा दश्रत ने उन सब से विंती की है या राम का राज तिलक करने की मेरी है इक्षा इस बारे में अपनी सेहमत आप भी दियों जता एक स्वर सबने मिलकर फिर तो यही कहा सिरी राम से अच्छा राजा हो ही नहीं सकता बोले गुरू वसिष्ठ से दसरत इतनी अरज हमारी राम के राज तिलक की गुरुवर करवाओं तैयारिन अपने अपने काम में फिर तो सब लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योग्या में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम काना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम काना बन जाते बिगड़े का रानी को सल्या की तासी दोड़ी दोड़ी आई माता को सिल्या को सारी बाते हैं बतलाई खुस हो कर को सल्या बोली जी ओ बरस हजार हीरे मोती दिये उपहार में रत्न जड़ते एक हार लेकिन रानी केकेई की दासी मन्थरा थी राम राज की बात तो उसको अच्छी नहीं लगी सोचा राज आयो ध्या अब तो राम जो पाएगा मान कैके इरानी का फिर तो घट जाएगा बड़े ही उसके मन में कूब विचार ही आते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्वायो ध्या में शिरी राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम खाना बन जाते हैं बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते हैं बिगड़े का फिर मन्थरा दासी कैकेई के पास आई हैं राम के राज तिलक उसको खबर सुनाई हैं सुनकर सुभ समा अचार कैकेई प्रसन हुई भेट अनेक खुसी से मन्थरा दासी को दी लेकिन भेट तो दासी मन्थरा ना करती स्विकार बोली रानी कैकेई तुम कुछ तो करो विचार राजा होंगे राम को सिल्या राज माता बन जाएं आपके साथ भरत का भी फिरमान तो घट जाएं विचार कैके ही रानी के बदल ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोधा में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाव बन जाते भिगडे का जो सुमर राम का नाव बन जाते भिगडे का मैं लेवस्त्र पहन के केई कोप भवन में आई मंथरा की बातों का उस पर दिया है असर दिखाई गई धरा पे लिटके केई बिखराएं है केश आती प्रिय ये राम कभी आज होने लगा है द्वे फिर तो राजा दश्रत भी महलों में आते हैं पर केकेई को अपने कच्छ में ना पाते हैं कोप भवन में हैरानी कुछ दासियों ने बत लाया कोप भवन का नाम सुना तो उनको अचरज आया फिर तो कोप भवन में राजा दश्रत जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का लगे पूछने राजा दश्रत या कर कोप भवन रूठने का है प्रिये बताओ क्या है ये कारन तुम रूठी हो खुसी मना रही प्रजा ये सारी राम के राज तिलक की पूरी हो गई है तैयारी सुनकर रानी कैके इने फिर दस रथ से कहा देवा सुर संग्राम में की थी मैंने तुम्हारी रच्छा वचन दिये दो आपने मुझे को उनको कर लो यार देने होंगे तुमको वो ही दोनो वचन तुआ जो मागोंगी वो दूंगा विस्वास दिलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेगे जन्म अयोध्या में सीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरिराम का नाम बन जाते बिगडेका जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का अच्छा सोभाव था कैके का हो गया बड़ा गठोर बोली ऐसा है तो राजन सुल्व करके गओर रग गुल की मर्यादा से तुमको ना फिर ना है दिये वचन जो मुझे को दो उन्हें पूरा करना है राम स्थान पे पुत्र भरत का राज तिलक हो जाए राम तो चोटा वरसों के लिए वन वास को जाए सुना जो राजा दशरत ने तो सर है चकराया ये सुनने से पहले मुझे को क्यों ना काल आया गिर कर धरा पे फिर तो वो मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म योध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का थोड़ी देर में फिर वो मुर्छा से बाहर आएं बोले हैं कुल घात नी क्या तुमने मांगा हाई भरत से भी ज़्यादा कहीं राम तुम्हें मानते हैं कपट तुम्हारे मन में इतना नहीं जानते हैं हाथ जोड़े कर फिर तो दशरत करने लगे विंती राम वियोग है पाप निये ना सह पाऊंगा कभी रानी कैके इने पर उनकी बात नहीं मानी जो ना बंचन निभाने थे तो क्यों बन गैदानी बार बार राजयां दशरत मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जनमायोग्या में श्री आम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का फिर तो संदे सांके केईने है राम को भिजवाया कोप भवन में सिरी राम को ही है बुलवाया मात पिता के चर्नों में किया ते ही पहना राजा दश्रत के मुह से बस निकला है हेरा बहते अस्रू आँखों से बोल नहीं पाए बोले राम ये आपने हालत कैसी ली है बनाए बोली के के ई राम मैं तुम्हें बताती हूं करोगे आग्या पालन तो मैं सब समझाती हूं सिरी राम आग्या पालन का वचन निभाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में स्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नाव बन जाते बिगडे का अपना प्रयोजन कैके इने राम को बताया भरत को राजा और वनवास है तेरे लिए चाहां है लग जित ये कैसे अपना वचन निभाएंगे दिये हुए वचनों से क्या ये मुकर ही जाएंगे बोले राम जो चाहो माता प्राण भी दे दूंगा कुल की मर्यादा को लेकिन कायम रखूंगा राम कैके इका दसरत सुन रह थे समवाद ना जाओ मुझे छोड़िक बेता करने लगे फर्याओं लेकिन राम तो दिया पिता का वचन निभाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मयोग्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगडे का खुसिया बदल गई मातम में ये क्या हो गया हैं लेकिन राम के मन ना कोई गिला या शिकवा है मात पिता के चरनों में फिर करके वो प्रैना कोप भवन से सिरी राम ने कर दिया है प्रस्था मरमस परसी घटना कैसे डीयस पाल कहे गाते गाते इस बृतांत को आशू आज बहे फोजी सुरे सिक भी लिखते हुए काप रहे है हाथ मात शार दे दे देना तुम थोड़ा मेरा साथ वरना आख से आशू मेरे छलक ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में स्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगड़े काम